नमस्ते भारत। ढलती शाम के साथ आज एक बार फिर से bamboo Farming की ओर किसान पाठशाला, Bkisan और अपने प्राकृतिक खेत के अंदर में जिस तरीके से वीडी भाई ने काम किया है, ये देखिए बांस लगाया हुआ है, बांस के बीच में जो है वो सूर्यमुखी लगाया हुआ है। ये देखो जहाँ पर बांस वाली लाइन थी उसमें बीच बीच में सूर्यमुखी जो है वो लगी हुई है। और गेहूं की फसल देखो, ये देखो सिर्फ बांस वाली जो लाइन थे उस लाइन के बीच में जगह बनी हुई है और उसी में सूर्यमुखी जो है वो लगाए हुए हैं। बाकी की सारी सतह जो है पूरी एज कट आपको देखने को मिलेगी। आप देखिए गौर से, पूरी एज कट, जैसे कुदरत का जो ये नज़रिया है, ये देखिए पूरा पूरे तरीके से जो है गेहूं की फसल, साथ में सूर्यमुखी और साथ में बांस। बांस अपने हिसाब से ग्रोथ कर रहे हैं। क्या देते हैं इसके अंदर में एज ए न्यूट्रिशन? तो जो अपन रेगुलर पद्धति देखते हैं वही पद्धति के हिसाब से सारे लिक्विड, जीवामृत, घन जीवामृत, अमृत जल, डिकम्पोजर, गौमृतम बैक्टीरिया, उसके साथ में इसकी हेल्थ के लिए सबसे ज़्यादा क्या करते हैं, गुड़ दूध के अंदर में डाल के जो उसकी हेल्थ को बढ़ाता है, उसके पोषक तत्वों को जो निखारने में मदद करता है। इतनी सी ही चीज़ है जो ऑर्गेनिक फॉर्म के अंदर में चाहिए। करना कुछ नहीं है, इजी अवेलेबल सारी चीज़ें अपने पास है। प्रकृति को आगे बढ़ाने के लिए इतना ही काफ़ी है। आइए बांस और बांस के बीच में फिर से अपना काम हम करते हैं। Thank you.